हेलो दोस्तों, वेलकम टो माई योट्यूब चैनल, टैक्स एन अकाउंट्स में आपका स्वागत है, आज मैं आप लोगों को वैट रिटन से रिलेटेड फार्म बावन, जो एनुवल रिटन गुर्स वैलू अड़ेड टैक्स से रिलेटेड है, कमर्सिल टैक्स डिपार्टम का, जो फॉर्म बावन है, एनुवल लिटन गुषित में था, क्योंकि इस समय वैट के केसिज भी हो रहे हैं, और आप लोग सी की रहे हैं, एनुवल लिटन गिश्टी रिलेटेड में आप लोगों को दोगा, तो वीडियो शुरू करते हैं, सबसे पहले आप इस तरीके का आपका फॉर्म कुछ होता है यह आपका फॉर्म है फॉर्म बावन यहाँ पे सबसे उपर आप देख सकते हैं फॉर्म बावन डिपार्टमेंट आप कॉमर्शिल टैक डिपार्टमेंट अप उत्तर प्रदेश इस यह आपका वैट फॉर्म फिफ्टी टू है जो की अनुवल लिटन था जो केस फाइल करते थे हम लोग वैट का उसके लिए इसे बहा जाता था जिसमें सबसे पहले आपको असेस्मेंट येर देना है कि आपको किस साल का केस आप लोग बना रहे हैं तो जैसे 16-17 का केस हम लोग बना रहे हैं तो यहाँ पर 16-17 दे देंगे उसके बाद में असेस्मेंट पीरियड एक चार सोला से 13-17 हो जाएगा ऐ थर्ड नम्बर कॉलम आपका दिया हुआ है नेम अडगे अडरेस तो पाथी का नाम और अडरेस यहाँ अप फिल कर देंगे चार नम्बर कॉलम नेम अड़ आडरस अफ़ ब्रांश डेपर्टमेंट अगर आपकी फर्मका कोई ब्रांच कोई अलग दिपो कोई अलग ब् कर वायर था सब से पहले N1 को हम लोग देखते हैं कि क्या देना हमें क्या देना है यह धर वन्में तब्राम्ट रेव्चलिवा डिवायर आनौल डिटल अफ डिक टेल डेडिटिक र गॉरेशिवर्ड के रिसीब फ़ांन स ऑ डेपर्मिन अठ्र एक तो फॉर्म 31 की डिटेल देनी है, फॉर्म 31 की, फॉर्म 38 की, फॉर्म C, फॉर्म F, फॉर्म H, फॉर्म EI, फॉर्म EII, D, I and J, any other form related to this thing. अब आपको सबसे पहले ज़्यादा तर हम लोग form C, form और form 38 की विसे में जानते हैं, form 38 होता है कि form C के against में, जब हम form 38 से कोई XUP पर्चेज करते थे, उसके लिए हम form 38 के थूमाल लाते थे, जो कि CHT 2% लगता था, Central Sales Tax, और उसके against हम C form इसू कर देते थे, तो 2% ही हमारे supplier को government को pay करना पड़ता था, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको opening balance डाल देना है, उसके बाद में form 38 में जितने receive किये, वो डाल देना है, कितने consume किये, वो डाल देना है, और कितनी value के total amount, तीनो फार्म का या चार फार्म का जितने आपने consume किये, उसकी value total कितनी ह destroy, surrender and balance, यह चीज आप यहाँ कर लेगे, फिर form C, आपने कितने लिए, form कितने use किये, कितने amount के use किये, और कितने balance बचे, वैसे form F, form H, stock transfer वगएरा से related थे, एक दूसरे से अपना stock transfer करना होता था, उसके related भी form आप use कर सकते है, तो आप अपने relevant form की detail यहाँ fill करेंगे, इसके आपको अनेक्जर 2 मिलता है, एनेक्जर 2 में detail of the purchase, पर्चेज में वैट गुड्स, सबसे पहले number column में, purchase in own account against tax invoice, तो आपने जो अनेक्जर A किया था, जो कि आपका purchase का एनेक्जर होता था, form 24 जब हम fill करते थे, वैट का, उसमें आप, जो आपकी tax invoice की purchase है, उसकी total यहाँ पे आप दिखा देंगे, total आपकी जो purchase है, एनेक्जर A से, चाहे आप 5, 12, 18, जो भी consolidated आपको दिखाना है, 5, 12, जो ही है, फिर purchase in own account from other than dealer, किसी other dealer से आपने registered dealer से अगर खरीदा है, तो उसकी detail दे देंगे, purchase of exempted goods, अगर कोई आपने exempted goods purchase किया है वैट में, तो उसकी detail यहाँ पे देंगे अनेक्जर 2 में, purchase of XUP, XUP purchase किया है, तो उसकी detail दे देंगे, इस प्रकार आप अपनी purchase कि detail को यहाँ submit कर देंगे, उसके बाद में, इन से अलावा कोई related कोई other आपकी purchase है, तो उसकी detail भी आप यहाँ दे सकते हैं, less purchase return, एनेक्जर A1, अगर आपने कोई purchase return किया हुआ है, उसकी entry यहाँ पे आप डाल देंगे, तो आपका purchase return के entry हो जाएगी, और यह आपकी purchase की field complete हो जाएगी, non-wet goods, अगर कोई non-wet से related आपने goods supply किया है, उसकी detail भी यहाँ पे आप दे सकते हैं, नहीं किया, तो आप छोड़ सकते हैं, मेरे case में नहीं है, तो मैंने छोड़ दिया है, capital goods purchase in within the state, अगर आपने capital goods purchase किया है within the state, A2, energy year A2 होता था, capital goods related, अगर आपने कोई capital goods purchase किया है, जिसके आपने ITC claim की है, उस capital goods की आपको detail यहाँ पे देनी है, purchase against tax invoice, capital goods, तो यह detail आप यहाँ पे fill कर देनी है, इसके बाद में आप, अगला आपका purchase through commission agent, अगर आपने कोई commission agent के थ्रू काम किया है, उससे related purchase की है, उसकी आपको detail देनी है, commission agent एक प्रकार से होता है कि हमने commission पे कोई माल लिया, जैसे आठत वगेरा लोग चलाते है, कि हमने कहा कि हम आपका माल सप्लाई कर देंगे अपने आठत से, और हम आपसे 5% commission लेंगे, तो commission के थ्रू आपने जो माल purchase किया है, उसकी detail यहाँ पे देनी होती ह purchase value goods received from outside state against declaration of certificate, अगर आपने कोई purchase value goods किसी other state से की है, उसकी detail आपको देनी है, purchase against form C, form H and form I, इसे related अगर कोई purchase की है, उसकी detail यहाँ देनी है, value of goods received from outside state against form F, अगर आपने form SF के related कोई purchase किया है, तो यहाँ पे आपको इसकी entry टाल देंगे, उसके बाद में annual detail of sale, एनेगजर 3 सेल का होता है, form 52 में, WETS related, एनेगजर में, आपको सबसे पहले number column में, turnover of sale in own account against the tax invoice, अगर आप, एनेगजर भी tax invoice sale के लिए होता था, जितनी भी आपने consolidated sale की है, चाहे 5% की, चाहे 12% की, जिसे 5 हो गया, तो इसमें क्या था कि WETS और SET, दो लगते थे, एक special tax होता अडिशनल और एक होता था WETS, तो WETS जिसे 4% तो 1% SET था, उसके बाद में 1.5% WETS का item था, तो उसमें 5% का 2% का SET लगता था, 2.5% धीरे-दीरे SET लगाया गया था, जब सबसे पहले WETS आया था, तो SET की, कोई उसमें अवधारणा नहीं थी, न SET लगता था, तो आपको अपना consolidated tax invoice की sale यहाँ दिखानी है, उसके बाद sale invoice की जो sale है आपको, column number 2, turnover of sale in own account other than column number 1, turnover of exempted goods, exempted goods की sale जो की है उसकी detail दाल देंगे, वैसे ही principal sale की detail दाल देंगे, और interstate sale against C form, अगर C form से कोई sale की है आपने, जिस प्रकार हम purchase करते थे, अगर हमने sale भी किया है कोई, किसी other state में, उसकी detail यहाँ पे आपको डाल देंगे, इस प्रकार आप अपनी sale को अपने according देखते हुए, consignment से related कोई है तो वो डाल देंगे आप, H form से related है वो डाल देंगे, I से related है वो डाल देंगे, तो सारी sale अपने relevant field को यहाँ देखते हुए, आप sale में डाल देंगे, mostly इतने ही column आपके यूज होते है, tax invoice sale, sale invoice sale, exempted goods, xup sale, और बहुत लोग export का भी काम करते हैं, तो export वाला भी यहाँ पे देख सकते हैं, column number 7 में, sale in course of export out of India with from, with form of export, अगर export form के साथ में आपने बेचा है, तो यहाँ डाल देंगे, without form के साथ बेचा है, तो यहाँ पे डाल देंगे, column number 7 और 8 में, इसके बाद में आपका यह sale total निकल के आ जाएगा, अगर कोई sale return आपने किया, NXRV, और यहाँ पे entry कर देंगे, व automatic, यहाँ less कर देंगे, तो यहाँ आप sale return के अपनी detail डाल देते हैं, sale return detail डालने के बाद में, आप non-wide goods, अगर non-wide goods कोई goods आपका है, वो भी detail इसके अंदर आप fill कर देंगे, और non-wide goods related आप entry कर सकते हैं, और अपनी sale को adjust कर सकते हैं, उसके बाद sale through commission agent, अगर commission agent को तरू आपन की detail डाल दी है, अब NXR 4 में consolidated computation of tax on purchase, अब यहाँ पे आपको purchase पे आपको tax बताना है, कि आपने जो purchase पे tax दिया है, वो tax कितना है, क्योंकि ITC मिलती थी वैट में भी जैसे हमें GST में ITC मिलती है, वैसे ही वैट में भी हमको ITC input credit मिलता था, तो हमारे case में क्यों 4% का item हमने purchase क किया है, वो 4% का item हम यहाँ पे ले लेंगे, और उसका 4% का यहाँ tax calculate कर देंगे, 4% से tax calculate कर देंगे, यहाँ जाएगा, अब इसमें क्या है कि SAT कितने पे लगता था, अगर SAT की figure जितनी है, 1% SAT था 4% वाले में, तो 1% का हमारा इसमें 49,14,000 में 1% केवल 20,26,503 रुपे का था जिसे SAT लगा था, तो यह इसकी figure यहाँ पे डाल देंगे, तो हमारी ITC यहाँ पे निकल के आ जाएगी, अगर आपका साड़े बारा का है, तो इसमें आप साड़े बारा का item भी डाल सकते हैं, इस प्रकार आप देखेंगे, कि आपकी sale का breakup percentage वाज हो जाएगा, साड़े बार तक आपको 1.5% देना है, अक्टूबर से 2% हो गया था, 15-16 के case में, वैट में, इसके बाद में आपको सीधे आजाना है, Consolidate Computation of Tax on Sale, आप सेल पे आपको टाक्स बताना है, सेल भी मैंने 4 का खरीदा, तो 4 ही का बेचा था हमने, इसलिए हमने यहाँ पे 4% की सेल दिखा दी और उसका tax निकाल दिया, और 1% पे ही पूरा मैंने माल अपना supply किया है, जितना भी था, साइट 1% था, एडिशनल जो वैट tax था, वो 1% में ही था, तो 4% भी 46,000 की क्याओन हजार पे, और 1% 46,000 की क्याओन हजार पे, तो यह हमारा output tax निकल के आ गया, इस प्रकार हमें, अगर आपने competition on central, अगर आपने कोई form C के थ्रू माल supply किया है, sale किया है, तो उसकी detail आप यहाँ पे डाल देंगे, उसकी detail यहाँ पे आपको फिल करनी होती है, इसके बाद एनेक्जर 6, एनेक्जर 6 में stock detail, अब आपका opening stock और closing stock यहाँ पे देना है, with commodity name and code, तो हमने, हमारा opening stock कुछ था रही, जो closing stock था, उसका हमने commodity code के हिसाब से, यहाँ पे closing stock दे दिया है, इसके बाद एनेक्जर 7, consolidated detail of ITC, यह देखिए, consolidated ITC, अब यहाँ पे हमको यह बताना है, सबसे पहला column ITC brought forward from the previous financial year, अगर आपका previous financial year में को ITC देना है, उसकी detail आपको यहाँ पे देनी है, उसके बाद आपको ITC earned, ITC earned, delivering the assessment year, अब ITC जब आपको earned करनी assessment year में, इसकी detail आपको देनी है, आपने ITC on capital goods, अगर capital goods में आपने जो भी ITC ली है, उसकी detail यहाँ दे दीजिए, ITC earned goods, other than capital goods, जो हमने purchase के through ITC paid की है, उसकी ITC और capital goods की, हमने capital machinery बगार अपने plant के लिए purchase की थी, उसकी ITC हमको लेनी है, तो ITC हम यहाँ पे डाल देंगे, जो उपर हमने आपको बताया था, capital goods की column में, कि वहाँ पे figure आपको देनी, कितने का capital goods आपने purchase किया है, अगला gross admissible, one and column number two, gross admissible, यह हो जाएगा, इसके बाद में यहाँ देना है, इन दोनों का total यहाँ पे आजाएगा, और यह हमारी total ITC, यहाँ पे देखिए, एक और दो का total यहाँ पे आ गया है, इसके बाद में आप लोगों को total ITC आने के बाद में, यहाँ पे बताना है, कि आपने कोई UP white ITC adjusted against act pay bill under UP white act for the current year, ऐसी कोई ITC आपने adjust की है against tax pay bill current year, उसकी detail यहाँ पे आपको देनी है, UPTT के against आपने कोई adjust किया है, उसकी detail आपको यहाँ पे देनी है, अब आपको refund कोई मिला है section 41 के थ्रू, उसकी detail दे दीजिए, और refund कोई section 15 के थ्रू मिला है, उसकी detail दे दीजिए, यहाँ पे detail देते हुए, यहाँ पे कोई ITC carried forward for the next year, अब यहाँ पे आपको बताना है कि आप इस साल में ITC adjust करते हुए, आपको next year कितनी ITC transfer करनी है, यहाँ पे उसकी detail आपको दे देनी है, तो यह अगले साल मेरा जैसे 15, 16, 17 का case है, तो यह हमारा ITC जो next year transfer होगा, यह हमारा next year की जो ITC है, यह assessment year 17 और 18 के लिए हमारी ITC claim हम करेंगे, क्योंकि हमारा case 15, 16 का है, तो 17, 18 के assessment के लिए यह हमारी ITC निकल के आ जाएगी, इसके बाद में energy rate consolidated detail of deposit along with return of the tax period treasury form, अब आपको यहाँ पे देना है कि आपने जो चलान के साथ में, UPWAT का जो चलान होता है form 1, उसके according जो आपने tax जमा किया है, उस tax को आपको मन्थली break up के हिसाब से देना है कि आपने किस महीने कितना tax जमा किया हुआ है, जैसे यहाँ पे आप April में, माई में, जिस महीने का जो tax है वो entry कर देंगे, और किस तारीक को जमा किया वो, कौन सी bank से और कौन सी branch से, इसका एक चालान नमबर होता है, उस चालान के entry भी आप कर सकते हैं, और यहाँ से चालान आप कर देंगे, तो यह आपका, जो आपने tax paid किया है, उसकी detail यहाँ आप complete हो जाएगी, अगला form आपका consolidated adjustment in form 33A, यह बहुत कम लोगों को यूज होता है, इसकी इतना जरूरी नहीं, tedious related, अगर आपका कहीं where tedious cuta है, उसकी detail आपको यहाँ देनी है, name of contractee, tedious amount, और form number, carried forward detail, अब आपका जो tax next year carried forward हो रहा है, उसकी detail यहाँ पे आजाएगी, और इतना tax हमारा consolidated, अगले साल 16-17 में हमको मिलेगा, simply यहाँ पे declaration कर देना है, बिजेश को जो आपके owner है, owner नाम company है, तो proprietor या director, कहां से आप फाइल कर रहे हैं, उसकी detail पूरे देने के बाद, अब आपका यह form 52 complete हो गया, इसमें बस एक छोटी सी एनेगजर यह और attach कर नी है, जो की form 38, form D, E, F से related है, अब वो आपने कोई use किये है, उसकी detail यहाँ पे दे देनी है, पार्टी का नाम, form 38, bill number, commodity name और amount, यहाँ पे form 38 की detail दे देंगे, form B, C, F, H, I की detail यहाँ पे दे देंगे, इस प्रकार आप सारी चीछ complete करते हुए, आप देखेंगे, कि आपका form 52, यहाँ से complete हो चुका है, यहाँ से save कर देंगे, इसके साथ में कुछ supporting paper लगते हैं, उन supporting papers के बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूँ, वो supporting paper, अगर, चार supporting paper लगेंगे इसके साथ में, एक तो आपको sale का detail maintain करना है, sale register आपको देना है, दोसरा आपको purchase register देना है, तीसरा XUP purchase register देना है, चौता wire deposit चलान की detail देनी है, trading account बना के देना है, कि आपका जो trading account है, वो बना के देना है, farm 52 फिल करके देना है, और farm 23, और farm 23 बना के देना है, जो जिस प्रकार GST audit में 9C है, उसी प्रकार wire audit में farm 23 था, जो wire audit chartered accountant से कराना होता था, तो आशा करता हूँ, ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, क्योंकि इस समय वायट के cases बहुत हो रहे हैं, तो आप लोग इस प्र झाल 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 झाल झाल